Hello everyone, yes this is Sovind sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से लेक्चर में। success batch के अंदर क्लास 11 का चैप्टर नंबर 2 आज होने वाला है खत्म, क्योंकि हम लेकर आए हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, जिसमें हम बात करेंगे सोल्यूशन के कॉन्सेंट्रेशन से। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस बहुत प्यारे से कंसेप्ट को, मजा आने वाला है। किसी भी सोल्यूशन के कॉन्सेंट्रेशन को हम किस तरह से निकालते हैं, यहाँ पर कई मेथड होते हैं कॉन्सेंट्रेशन को समझने के लिए। जैसे कुछ मास परसेंटेज होते हैं चेक करने के लिए, कुछ होते हैं भाई मोलालिटी चेक कर लो, मोलारिटी चेक कर लो, मोल फ्रैक्शन निकाल लो। ये सारे टर्म्स जो है ना क्लास ट्वेल्थ में बहुत खास होते हैं, और इन टर्म्स को अगर आप क्लास 11th में समझ लो तो भाई मजा ही आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इन टर्म्स के बारे में आज हम इस लेक्चर में सीखेंगे, और इसके ऊपर कुछ न्यूमेरिकल्स भी हम करेंगे जिससे कि आपको एक कॉन्फिडेंस बढ़े। चैप्टर हमारा चल रहा है इंट्रोडक्शन टू Analytical Chemistry. इस चैप्टर के बाद मैं चैप्टर नंबर 14 लेकर आऊंगा, basic principle of organic chemistry. बहुत सारे स्टूडेंट्स की डिमांड है कि सर वो चैप्टर जल्दी करवा दीजिए, तो इसके बाद वही चैप्टर रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अ सॉल्यूशन। तो ऑब्वियस है ये कोई आंसर तो नहीं है, बस समझना है कि भाई कॉन्सेंट्रेशन किसी भी सॉल्यूशन का हम जनरली क्या होता है, तो ये जो होता है बच्चा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अ सॉल्यूशन, या फिर बोल सकते हैं the amount of a substance जो सॉल्यूट होता है present in a given volume of solution, उसको हम कई मेथड से एक्सप्रेस करते हैं। पहला मेथड है आपका मास परसेंटेज या फिर वेट परसेंटेज, दूसरा है मोल फ्रैक्शन, तीसरा है मोलारिटी और चौथा है मोलालिटी। अब क्वेश्चन ये कि सर मास परसेंटेज क्या होता है, तो चलिए जरा समझते हैं मास परसेंटेज का फॉर्मूला क्या होगा। बहुत प्यारा सा आंसर है। देखो जब मैं बोलूंगा मास परसेंटेज तो it is obtained by the following formula. Sir क्या है, तो मास परसेंटेज में, मास परसेंटेज में आप सही मायने में जो सॉल्यूट होता है उसका परसेंट निकालने जा रहे हैं। तो मास परसेंट में परसेंट कर दो, मास जो परसेंट है इसमें आप क्या करने वाले हैं, इसमें आप बोलेंगे mass of solute, mass of solute मतलब जो नमक होगा वो उस सॉल्यूशन में कितना प्रेजेंट है, mass of solution, mass of solution into hundred करेंगे तो आंसर आपको परसेंटेज में आ जाएगा। ये हमारा प्यारा सा इंफॉर्मेशन। अगर आपने ऑब्जर्व किया होगा तो आप खुद बोलेंगे कि सर ये जो कंसेप्ट दिख रहा है मुझे, ये जो कंसेप्ट दिख रहा है ये कहीं ना कहीं मुझे नॉर्मल परसेंटेज की याद दिला रहा है। जैसे आपको मार्क्स जो मिलते थे तो जो मिला हुआ मार्क्स है वो ऊपर होता था, जितने मार्क का पेपर होता था टोटल वो नीचे होता था, इंटू हंड्रेड आपको मिल गया उस सब्जेक्ट में टोटल परसेंटेज। वैसे ही जो नमक की मात्रा है वो ऊपर, और टोटल सोल्यूशन कितने हैं उस, उस पूरे सोल्यूशन की बात करेंगे वो नीचे इंटू हंड्रेड किया तो मुझे क्या मिल गया, मास परसेंट। तो मास परसेंट अगर एग्जाम में आए तो आपको इतना लिखना है भाई, ठीक है। जनरली इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स बनते हैं, बट इसका न्यूमेरिकल्स मैंने रखा हुआ है, आप टेंशन मत लेना। तो ये मास परसेंट के बारे में इंफॉर्मेशन है। अब ऐसा इंफॉर्मेशन आएगा भाई आपको कि मोल फ्रैक्शन क्या होता है, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है मोल फ्रैक्शन। ध्यान से देखना, कंसेप्ट एकदम दिमाग की नसों में उतर जाएगा। जब भी आपको मोल फ्रैक्शन की बात करेंगे तो ये बोलते हैं कि it is a ratio of Number of moles of particular component, एक कंपोनेंट है उसका जो नंबर ऑफ मोल्स होगा वो लेना है जो सोल्यूशन में प्रेजेंट होगा। एक कंपोनेंट जो कि सोल्यूशन में प्रेजेंट होगा उसका नंबर ऑफ मोल्स लेना है, divide by to the number of moles, total number of moles of this solution. ये, ये बोल रहा है। जैसे कि एग्जांपल के लिए अगर मैं बोलूं कि सर इसमें कैसे स्पेसिफाई करेंगे, if component A dissolve in component B, component A dissolved in component B, component A dissolved in component B, ध्यान देना जरा, if a component A dissolved in component B, yes, to make a solution, एक सोल्यूशन बनाने के लिए मैंने कंपोनेंट ए में कंपोनेंट बी को डिसॉल्व कर दिया। अब बताओ कंपोनेंट ए और कंपोनेंट बी का जो मोल फ्रैक्शन होगा वो क्या होगा, तो हम बोलेंगे मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, ध्यान देना बच्चा, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए जो होगा उसका आंसर आएगा number of moles, number of moles of component A, number of moles of component A divide by total number of moles of solution. कुछ गया दिमाग में, मतलब ए और बी दोनों आ गए यहां पर। अब यही अगर मैं आपसे पूछूं कि sir mole fraction of B निकालना है मुझे, तो क्या करेंगे, तो यहां पर देखो जरा, mole fraction of component B, mole fraction, अच्छा इसको लिखना कैसा होगा सर, इसको जरा मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ क्योंकि आप कंफ्यूज होंगे अदरवाइज। तो यहाँ पर मेरा हो जाएगा कि मोल फ्रैक्शन को हम एक्स से दिखाते हैं, तो एक्स ए का जो वैल्यू होगा वो होगा N A upon N A plus N B. ये हमारा इक्वेशन बन गया, इक्वेशन नंबर वन ले लो इसको चाहिए तो। और यहाँ पर हम बोलेंगे mole fraction, mole fraction of component B, mole fraction of component B क्या होगा बोलो, सेम क्या बोलेंगे, number of moles, number of moles of, number of moles of component B, component B divided by total number of moles of solution. Sir कैसे करेंगे, तो ये होगा मेरा X B equal to N B upon N A plus N B, equation number two. यहां तक आपको समझ में आना चाहिए। अब ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन करा रहा हूं जरा मैं, थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है जो ट्वेल्थ में काम आता है। Combining equation one and two, combining equation one and two, जैसे मैंने कंबाइन किया तो मुझे क्या मिल जाएगा, X A plus X B को मैंने कंबाइन किया तो N A upon N A plus N B, फिर इसमें N B upon N A plus N B. अब ऐसे केसेस में मेरा डिनोमिनेटर सेम है तो वो एक बार ही यूज होगा। ये एक नया चीज़ आपको दिख रहा होगा कि सर ऐसा तो कुछ बुक में दिया नहीं है, ऑब्वियस सी बात है नहीं दिया है, ये पूरा कट गया। तो आपको एक नया चीज़ क्या समझ में आ रहा है कि कभी भी जो मोल फ्रैक्शन होता है X A plus X B या X one plus X two जैसे भी आप मानो, ये क्या होगा बच्चा, इसका जो एडिशन होता है वो हमेशा वन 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 आता है। देखो इस तरह से किसी भी सोल्यूशन में जो सॉल्यूट और सॉल्वेंट का जो मोल फ्रैक्शन होगा उसके सम को अगर हम करेंगे, जोड़ेंगे तो हमेशा वन आएगा। ये हो गया मेरा मोल फ्रैक्शन के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन। अब आते हैं नए टॉपिक की तरफ, मोलारिटी क्या होता है सर? बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं मोलारिटी क्या होता है। मोलारिटी को ना हम कैपिटल एम से दिखाते हैं। पहली बात, कैपिटल एम जो होता है molarity is kind of concentration. बड़ा सिंपल है यार। Molarity mole upon litre, molarity जब आप वर्ड बोलेंगे ना तो उसमें खुद आ रहा है, मोल आ रहा है और लीटर वर्ड भी आपको कहीं ना कहीं अंदर जबान के अंदर फंसता हुआ दिखेगा। मोलारिटी तो लीटर वर्ड भी छुप रहा है इसके अंदर। मतलब sir it is defined as the number of moles of solute, और लीटर को बोलते हैं volume present in one litre of solution. मतलब एक लीटर सॉल्यूशन में कितना होता है। तो सर अगर मुझे इसका फॉर्मूला दिखाना हुआ तो फॉर्मूला मैं इस तरह से दिखाऊंगा। देखो मोलारिटी इक्वल टू, मोलारिटी जो कि कैपिटल एम है, that is equal to number of moles of this solute, चलेगा, number of moles of this solute divide by volume of solution, divide by volume of solution, वो भी किसमें, लीटर में। क्या ये बात समझ में आई? वो भी किसमें होना चाहिए बच्चा, लीटर में होना चाहिए। तो ये बड़ा प्यारा सा इंफॉर्मेशन हो गया मोलारिटी के बारे में। अब लास्ट कंसेप्ट कह सकते हैं जो क्या आने वाला है आपके लिए, मोलालिटी। मोलालिटी जो होता है ये स्मॉल एम से दिखाते हैं। ये क्या होता है, ये सेम एज अ मोलारिटी है, बट जहां पर आपने लीटर लिया था वहां पर आप मास लेंगे, वो भी सॉल्वेंट का। तो क्या हो जाएगा जरा देखो ध्यान से, अगर मैं मोलालिटी लूंगा तो सर मोलालिटी क्या होगा, तो हम बोलेंगे मोलालिटी का मतलब है moles of solute Divide by mass of solvent in bracket right KG, इसलिए यहाँ पर रहेगा पर यूनिट पर केजी रहेगा। देखो यहाँ पर in one KG of solvent चलेगा, सॉल्वेंट आपका वन केजी होना चाहिए। अगर आप यूनिट की बात करेंगे तो इसी के बेस पे यूनिट बन जाएगा, मोल पर केजी इसका क्या हो गया, यूनिट हो गया। और अगर आप मोलारिटी के यूनिट की बात करेंगे तो उसी के बेस पे फिर आप लिख लो, मोलारिटी के बेस पे भी आप यूनिट लिख सकते हैं। क्या होगा बोलो, तो यहाँ पर सर यूनिट बन जाएगा हमारे लिए मोल पर लीटर। ये हमारा हो गया प्यारा सा यूनिट। कोई दिक्कत, कोई डाउट? देखो ये पूरा प्यारा सा कंसेप्ट है एकदम। ये चारों कंसेप्ट हैं जिसमें से बोर्ड एग्जाम में क्लास ट्वेल्थ जब आप करते हो बोर्ड एग्जाम के लिए तो आपको ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस इसका नजर आएगा कि सर ये चैप्टर नंबर सेकंड जो है सोल्यूशन चैप्टर में मोल फ्रैक्शन दिखाई देगा, मोलारिटी दिखाई देगी, ठीक है। कई चैप्टर में मोलारिटी वर्ड आता है, लोग कंफ्यूज होते हैं तो सर ये कैसे करना है। चलिए अब हम जरा एक बेसिक न्यूमेरिकल जरा देखते हैं कि अगर आ गया तो किस तरह से करेंगे। ध्यान देना, जैसे कि a solution is prepared by adding 2 gram of substance A to 18 gram of water. तो अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो मास ऑफ ए बोलो या सॉल्यूट बोलो, ये है 2 ग्राम। और अगर मुझे मास ऑफ सॉल्यूशन निकालना होगा तो मास ऑफ सॉल्यूशन आएगा ए प्लस बी, मतलब 2 प्लस एटीन करना पड़ेगा, तो आ गया 20 ग्राम। अब हमको बोला क्या है, जरा चेक करो, calculate the mass percent. Mass percent जो है ये पूछ रहा है आपसे, ये तो काफी इजी क्वेश्चन हो गया। बोलो क्या करेंगे, mass percent equal to mass of solute divide by mass of solution into 100। Sir कैसे करेंगे, सिंपल है बच्चा, मास ऑफ अ सॉलिड 2 है, ये कितना है 20 है, इंटू क्या किया 100 किया, ये कट किया, यहाँ पर आ गया 5। दिख रहा है बच्चा सबको, जरा चेक कर लो। ये तो कितना आ गया बच्चा 10, मेरा आंसर आ गया 10%। चेक करो और देख के भी लग रहा है कि हाँ सर 10% आने वाला है, इससे ज़्यादा क्या ही आएगा। अब बीस, 20 नंबर का पेपर है, 2 मार्क मिले तो कितने परसेंट हुए, 10% हुए, वही बताना है। कोई दिक्कत? चलिए लास्ट कंसेप्ट लेते हैं, मजेदार तरीके से, मजा आएगा आपको देख के। कैलकुलेट द मोला, मोलारिटी, मोलारिटी बोला है, ठीक है, of NaOH in the solution prepared by dissolving 4 gram in enough water to form 250 ml of this solution. Molarity बोला है, पहले समझो जरा, अगर इसको आप ऑब्जर्व करेंगे तो क्या क्या दिया गया है पहले जरा वो समझते हैं। तो हमको दिया गया है, uh, dissolving it's 4 gram of 4 gram हमको क्या दिया बच्चा, सॉल्यूट दिया है, मतलब कि हमको दे दिया है मास ऑफ सॉल्यूट, कितना दे दिया है? चार ग्राम। और सॉलिड कौन सा है जरा चेक करो। Calculate the molarity of NaOH in the solution prepared by dissolving this is four, four gram in enough water. मतलब NaOH हमारा क्या है बच्चा, NaOH क्या है हमारा, इसको हमको निकालना पड़ेगा molar mass, molar mass of NaOH निकालना पड़ेगा। Na का नंबर होता है तेईस, O होता है सिक्सटीन, ये होता है सेवन वन। तो सबको जरा सॉल्व करो कितना आ रहा है, आ, छत्तीस नौ एक दस, मतलब चालीस आ रहा है, फोर्टी ग्राम पर मोल। ये मोलार मास आया बच्चा। सर मोलार मास की क्या जरूरत है बताऊंगा मैं आपको, बस आप ध्यान दो यहाँ पे। फिलहाल मास चार ग्राम दिया, मोलार मास आपको दिया है चालीस ग्राम। अब मुझे मोलारिटी बोला है जहां पर मोल चाहिए मुझे, मोल मोल, और, और क्या दिया है, और दिया है आपको ये वॉल्यूम दिया हुआ है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, वॉल्यूम दिया है टू फिफ्टी एम एल दिया है, बट मुझे लीटर में इंटरेस्ट है तो मैंने टू फिफ्टी अपॉन वन थाउजेंड कर दिया बच्चा, तो मुझे मिल गया जीरो पॉइंट टू फाइव लीटर, इतना लीटर आ गया ये। सबको समझ में आ रहा है सर ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो आप जरा फॉर्मूला देखेंगे तो समझ में आएगा। हमको बोला है molarity equal to question mark, ध्यान देना बच्चा, मोलारिटी क्या है पता नहीं। तो अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं कि यार मोलारिटी का फॉर्मूला क्या होता है, तो आप बोलेंगे सर मोलारिटी जो होता है इसका फॉर्मूला है moles of solute divide by volume of solution. सही बात है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, वो भी किसमें, लीटर में। अब ये क्वेश्चन नंबर वन ले लो समझो, तो आप खुद दिमाग चलाओ कि सर इसमें तो मोल्स ऑफ सॉल्यूट का पता ही नहीं है मुझे, तो अब मैं निकालने जा रहा हूं मोल्स ऑफ सॉल्यूट। आपको पता है मोल्स ऑफ सॉल्यूट क्या होता है? मास अपॉन मोलार मास, सबको मालूम होगा, mass upon molar mass. Sir mass तो चार ग्राम था, मोलार मास चालीस ग्राम था, ये चार ग्राम ये चालीस ग्राम पर मोल था, ग्राम ग्राम कट गया तो सर कितना आंसर आ गया, कटेंगे तो वन अपॉन टेन आ गया सर, मतलब ये आ गया जीरो पॉइंट वन मोल। क्या ये बात समझ में आई? अब ये क्वेश्चन नंबर वन में डाल दिया। देयरफॉर जो मोलारिटी है, अब मुझे समझ में आ रहा है कि ये बन जाएगा आपके लिए जीरो पॉइंट वन और ये जीरो पॉइंट टू फाइव लीटर आपने बोला था। अगर मैंने इसको सौ से किया तो ऊपर बन जाएगा दस, नीचे बन जाएगा पच्चीस, कट करो इसको, पाँच दूनी दस, पाँच पच्चीस पच्चीस, मतलब आंसर आ गया जीरो पॉइंट फोर। जीरो पॉइंट फोर क्या आ गया सर? तो जीरो पॉइंट फोर हमारा फाइनल आंसर आएगा बच्चा। मोलारिटी को हम किस में दिखाते हैं? मोल पर लीटर में। तो आंसर आ गया जीरो पॉइंट फोर मोल पर लीटर को हम लीटर इनवर्स कर सकते हैं। उम्मीद कर रहा हूँ एकदम मस्त समझाऊंगा। मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ, कभी भी याद रखो न्यूमेरिकल को देख के ऐसे घबराना नहीं है। ये जो ग्रीन से लिखा ना मैंने, ये मेरा मेन फॉर्मूला है, moles of a solid, volume of a solution. Sir moles of a solid को आप ये कहाँ से बनाए फॉर्मूला? ये मैंने बनाया है चैप्टर नंबर वन से। मोल निकालने का फॉर्मूला मैंने बताया था, मास अपॉन मोलार मास, याद आया? तो मास मैंने चार ग्राम लिया था, मोलार मास हमने पीछे सॉल्व किया था, जीरो पॉइंट वन मुझे मोल मिल गया, तो मैंने यहाँ पर zero point one mole put up कर दिया। और ये वॉल्यूम ऑफ अ सॉल्यूशन पीछे मैंने निकाला था जीरो पॉइंट टू फाइव लीटर, वो मैंने पुटअप किया। बाद में सिंपल मैथ्स है, सिंपल मैथ्स सॉल्व किया तो मुझे जीरो पॉइंट फोर आ गया। इस तरह से चैप्टर नंबर टू के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो यहां पर class 11 के लिए खत्म हो रहा है। उम्मीद कर रहा हूं कि यार एक एक चीज दिमाग की नसों में बैठ रही होगी। मिलते हैं ऐसे एक खूबसूरत से सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंद, जय महाराष्ट्र। अगर आप चैनल पे बिल्कुल नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर अपने, अ, बहुत दिनों से आप इसको फॉलो कर रहे हो, काफ़ी दिनों से जान रहे हो, हमारे पुराने स्टूडेंट्स हो, तो आप अपने दोस्तों मित्रों यारों को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।